लोगों का अचकल publicity का शौकची है कि कुछ गलता है कुछ बोलने का शौकची कुछ भी बोलो है life क्यों होता है कर थ्रेट होता है life को होता है जिसको थ्रेट है जैसे सल्मान भाई को थ्रेट है 15, 20, 25, 60 अभी सल्मान भाई के पास गरत-गरत 40 लोग एक साथ है सबसे तो पहले मेरा सबको सस्रेकाल नमस्कार और आदाव आपके पर कोई ट्रेनिंग वही थी इस पर परसनल सेक्योरिटी गार्ड के लिए शुरू से थोड़ी बोत जो टिक बोक्सिंग वगरा यह ट्रेनिंग जो चलती है वह ट्रेनिंग कि थी मैंने थोड़ा बहुत स्कूल में ट्रेनिंग कि थी थोड़ी मास्ट पस्ट्नेस को देखे लेवल और थोड़ा सा आई-क्यू लेवल ज़र अच्छा है वह भी चाही होता है ना अलर्ट होना है, अलर्ट होना है, and you have to make a decision at the point when it is needed, आप अगर इसके उपर उमीद रहे हो, security का जो मेन चीज है, you have to make a decision, अगर आप लीड कर रहे हो, तो you know what you are doing, and आपको decision लेना बहुत जरूरी है, अब हम सल्मान खान के बारे मेरे, आप उनको मालिक बुलाते हैं, या मालिक कि आप सल्मान खान के साथ आप जुड़ जाईए, शुरूआ तैसा था कि मैं एक event कर रहा था, विक्वेल का, तभी सल्मान भाई उदर आये थे, और वहां मेरा उनसे खाली नजर अंदाज, नजर मिली थी बस, सामने से, और उसके बाद चले गए, तो उसके बाद पर अर्पिता है थी, और मैंने फिर अर्पिता से, उनकी बहन, बहन चोटी वाली, तो उनको मैंने मिलाया था, उसके साथ, उसके बाद मेरी अगली मुलाकात हुई थी सल्मान भाई के जब क्यानोरी वजाय थे, तो ही ओ, ओकिट के टेरेस पे, जो सैंतर प्रिस में होटल है, उसके टेरेस पे फंक्शन था, वो बजारे तबी आया थे, तब ही मैं सामने से जाके सल्मान भाई से मिला था, और मैंने बात कीती है, और उसके बाद मुझे फिर सोहल भाई ने बुलाया था, जो सल्मान खान के बाई है, इनके शोज होते थे जो, स्टेश शोज, तो इनों ने कहा आपको कि सोहल भाई ने बुलाया था, तो फ़हला शोज मैंने उनके साथ जलंदर में किया था, तो उस वड़ वो क्या चाहते थे, कि आप उन्हें प्रोटेक्ट करें, इनके साथ शुरू हुआता है, कि पूरी सेकूरिटी इंचार्ज, जिससे ऑपरेश, क् मैंने मिस वर्ल्ड यसा था, है तो वो पूरा करने के लिए, उनके साथ जो हो, शोज में क्राउड गा उनके मैंट तो मैं पहले एक दिन पहले जाता था, और पूरा रेक्टी करके, फिर सालमान भाय आते थे और उनको फिर मैं शोज पर लेके जाता था, फिर वो शोज से वापी छोड़ता था फिर में वापीस आता था तो शुरुवात में रूटीन ऐसे हुई तो मतलब एक ग्रूप था अपके साथ सिर्फ आप अकेले निए अकेला था और लोकल सेकुरिटी मेरा काम था के लोकल सेकुरिटी को लेकर हैं तो सबसे बड़ा चैलेंज क्या होता है सल्मान खान की सिक्यूरिटी के लिए क्राउट का चैलेंज होता है सबसे बड़ा क्योंकि सब लोग को मिलना है एज लीमिट कोई नहीं है एक स्टार की एज लीमिट इसकोई बच्चे से लेकर वो चोटा बच्चा भी आएगा वो दांस करेगा दबंग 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 औ बड़े भी हैं सब तो भाई को जो प्यार करने वाले उनके को एज लीमिट नहीं है तो आप कैसे डिसाइड करते हैं कि कौन कितना करीब आ सकता है एक डेकोरम तो मेंटेन करते ही न सबके लिए मिलते सबसे हैं फोटो किचानी है तो इसाब से तब ही सेक्यूरिटी रहती ह भाई को तो आपको उनके साथ भी काम करना होता है जो सरकारी सेक्यूरिटी ऑफिसर होते हैं और जो प्राइवेट सेक्यूरिटी यह सब को टीम वर्क होता है अगर मैं किदर भाई को लेके भी जाता हूं कोई दुसरी शेर में लेके जाता हूं तो अगर मेरे साथ जो लड को दो कौकल हम अपना मेर कबर के बाद पर हमारे कींन का गवर य थर और जो नो लोकल्स का तो लोकल लड़के भी कांट प्रोटेक्ट और कम नेर सलमान भाई जो लोकल होते हैं क्योंकि उनको उनका काम है लोगों को सम्मालना तो रिंग्स होते हैं या वन रिंग्स प्रोटेक्ट सलमान भाई अवर टीम प्रोटेक्ट सलमान भाई लोकल्स आर तो प्रोट जैसे आपने इतने सारे लोगों के साथ काम किया है, जो बहुत वेलनोन पीपल है, बॉलीवोड, हॉलीवोड, हर जगा, इनका प्राइवेट लाइफ वो नहीं होता, डिस्टर्ब नहीं होता, कि सारा टाइम कोई ना कोई चिपका रहता है, मैं आपको एक बाइब बताता हूँ, मैंने जैसे भाई के साथ ही ले लो, मैंने भाई के साथ सेकुरिटी इंडिया में किया, और मैं भाई को फोरें में भी लेके गया हूँ, यूरोप लेके गया हूँ, यूस से लेके गया हूँ, कंपैर तो जा सिस्टम जो हमारे हैं, वहा आखर आप किसी को देखो तो लौर्माइल आटिश भी देखो तो आप उसको देख सकते हो कि अकूद से फोटो किंव हो यानर तो आप देखते हैं फिर क्रावड मानत乾ी उसके बद मांता तो हमारे तो पब्ली को मालुम है लोग जुदह वह ज्यादा वह नहीं करेंगे फिर इंडियन वैसे हैं अभाई बाकि वह उदर के सब कुछ करेंगे वैसे जब हमारा स्टार वहां गया तो विल्कुल सेम जैसे हमारे आकें वैसे हो जाते हैं पर मतलब सिर्फ इंडियन नहीं पाकिस्तानी बंगला देशी सब लोग सब लोग वैसे भीड में आते हैं और फिर उनको दुबई में तो आपको क्या बता है क्या हाल है बंगला देश में तो एक दिन एरपोर्ट से वापिस ले आए देमें सल्मान भाई को क्यों इतना क्राउड फिर एक बार हम वापस कहां ले आए बंबे वह बाहाँ शेहर जा नहीं सके ऐसा पब्लिक होगी वह मैं को छोटा सा किस्सा सुनाता हूं औरंगाबाद का है और अब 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 दमें गये दे तो मैं एरपोर्ट से उत्रे अगर पौँचे जिनके लिए रैली काने थी तो अन्के घर में अच्छे से बैठ एंगे रैली से निकले वह बैठे टेंपो में ट्रक बड़े लिए बड़ा टेंपो जो हता इस चोटा निए बड़ा वहाँ जोड़के बोलता है, सर आप वापीस जाओ, आप वापीस जाओ, सर, आप मानेंगे नहीं, वहाँ से भाई को बहले आगे खड़े थे भाई को बोलके पीछे लाए, कि पुब्लिक पीछे देखने आए, इतने पुब्लिक इतना क्राउड के हम वहाँ से टेंपो ऐसा लेके हम गए सीधा एरपोर्ट लाइट में बैठें और वापिस बॉंब्लिक आगे, और हाला कि इट्स नॉर्ट एफ कि सल्मान खान जो है, वो सबके साथ बीड में जाते हैं, मिलते हैं, ऐसे कुछ नहीं, वो थोड़ा इरिटेट भी होते हैं, जब कोई बहुत करीब आत है, इतना उनका इंटरेक्शन नहीं है, मैं एक जरनल बात बोलूँगा, कि जो शायद लोग नहीं समझते हैं, फैंस होते हैं, स्टार होता है, लेकिन एक स्टार की परसनल लाइफ होती है, जैसे आपकी परसनल लाइफ होती है, आप भी कभी परसनल लाइफ में भी घर में कुछ हो जाए या आपकी वाइफ के साथ या मौम के साथ या गर में आपके काम को लेकर कभी आप किसी चीज़ से थोड़े बहुत अफसेट होते हैं तो वो जो मुड़ा तो उस टेम पे किसी का दिल नहीं होता हो थोड़ा सा अपने आपको लोली लगमा चाहता है लेकिन यह स्टार है तो पता लगता है वो स्टार है तो पता लगता है सेलिबरेटी है बड़ा सेलिबरेटी है बड़ा स्टार है तो पता लगता है बाकि कॉंट्रोरसी किसके लाइफ में नहीं है आप नीचे अगर देखो तो कॉंट्रोरसी हर एक के साथ है उसको बगा मिलता है गिरना कोको अटैक्र ना Today, truly, life को लिए एक ञों थूको फिर्ट के लिए था। थेक्ष होता है, जैसे Salman भाई को थ्रेट है। शारुको खाण, अमिते बचण अब बहुत सार HR वे थेक्ष हैं। क्राउड में कोई फंक्षिन है इवेंट है उसके अंदर क्राउड में कोन है क्या नहीं है वह सब बहुत देखना पड़ दा उस चीज तो आप उनके साथ रहते हैं उस हेसाब से आपको भी रिस्क है तो एक तका रहे गई जैसे कि अभी शोज में अगर भाई का भी कोई भी या होने वाला है तो पहले जाके सो करते बिदाओं प्लीद को बिदी पीं दोडाते हुट करता हूं पूरा सेक्रेड का करता हुए को नो अ कि पहले सेफटी है तो नहीं स सुम्हांट और शारू खान को उनके इर्दगिर्द कितने लोग उते हैं को की całतीट veteran क्योंकि वाई प्लस सेकुरिटी है, पुलिस भी है, पुलिस की एसकॉर्ड भी है आगे बीचे और परसनल एसकॉर्ड भी है और परसनल बोडी गार्ड भी रहा है